यदि हम कभी भोचपूरी गानों की बात करते हैं, तो सबसे पहले हमारे दिमाग में अश्लीलता सब घुम जाता है, यानि कि लोगों को लगता है कि भोचपूरी गाने का मतलब सिर्फ अश्लील गाने ही होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, वरतबान समय में जहाँ साउथ और व कई महीं भी चलाए गए। कई यूटुबर, अभी नेता, अभीनेता अभीनेत्रियों mache अपने तरीके से भोचपूरी से अश्लीलता दूर करने को लेकर प्रयास भी किया था। इन सारे प्रयासों का ही परिनाम है कि अबलागतार भोचपूरी में इतने साफ सुत्रे घान प्रेंका सिंग के आई हुए इस गाने के बारे में आगे हम विस्तार से चर्चा करेंगे उससे पहले नमस्कार मेरे नाम है डॉली पांडे मेरे साथ है कैमरामेन विशाल और आप देख रहे हैं जमाजम भोशपूरी प्रेंका सिंग भोशपूरी सिनेमा जगत के एक ऐसी सिंगर है जिन्होंने बड़े-बड़े स्टार्स के साथ कई सारे गाने किये हैं हम यह कह सकते हैं कि प्रेंका सिंग ने अब तक सैकड़ो भोशपूरी गाने गाये होंगे प्रैंका सिंग की आवाज में ऐसी जादू है कि उनको सुनने वाला ना चाहते हुए भी उनका फैन हो जाता है. यानि यह हम कह सकते हैं कि यह भोजपुरी सिंगर्स कोई भी गाना गादे भोजपुरी दर्शकों की सिर्चड़कर बोलने लगता है. प्रेंका सिंग के कई लाखो फैंस हैं जो उनके गानों को खूब पसंद करते हैं इसके साथ ही उनके यूटुब पर ऐसे कई गाने हैं जो खूब चाहे रहते हैं इसी कड़ी में प्रेंका सिंग का एक नया गाना आया है जिसका नाम है सुनाता की घड़ी दिवादपिया। यह गाना वर्ल रिकॉर्ड भोजपूरी के ओफिश्य यूरुप चैनल से रिलिस किया गया है जिसे दर्शकों का भरपूर प्यार और समर्थन मिल रहा है। गाने को भोजपूरी इंडस्ट्री के न्यू कमर अभिनेत्री रास्ट्री ने फिल्माया है। को दिखाया गया है। वहीं बताते चले कि प्रेंका सिंग की इस गाने को लिखा है आजाद सिंग ने संगीत दिया है विवेक सिंग ने। इस सौंग के निर्माता है रतनाकर कुमार और इसका निर्देशन गोल्डी जैसवाल ने किया है। वहीं इस गाने में कोर्रगाफी बॉबी जंक्षन ने की है। इतना ही नहीं प्रेंका सिंग का गाना नतुनिया भी अब तक का ब्लॉग बस्टर सौंग है। इस गाने में अर्शिया अर्शी और भोशपूरी की ट्रेंडिंग स्टार कहे जाने वाले कि सारे लल यादों की लव स्टोरी की कमेस्ट्री देखने को मिलती है। भोशपूरी इंडस्री की ब्लॉग बस्टर सिंगर प्रेंका सिंग का कोई भी गाना आता है। उनके पसंद करने वाले उनको इतना प्यार देते हैं कि उनका गाना आते ही शोसल मीडिया पर च्छा जाता है। इसके साथ ही प्रेंका सिंग ने भोशपूरी की सभी सिंगर्स के साथ हिट गाने दिये हैं जो कि यूट्टूब पर खोब वायरल भी हुआ है। और साथ ही उनके गानों को उनके फैंस या उनकी चाहने वालों के द्वारा लाखों करोडों बार देखा जाता है। इस गाने में अब इनेतिरी राश्ट्री की एक्टिंग को देखकर ये बिल्कुल कहना गलत होगा कि राश्ट्री भोशपूरी इंडस्ट्री में कदम रखने वाली न्यू कमर्स है। सिंगर प्रेंका सिंग के इस गाने का वीडियो तीन मिनट 31 सेकेंड का है। वहीं सिंगर प्रेंका सिंग का पॉपुलर गाना संयाजी दुबारा गईले को अब तक 33 लोगों ने देखा है। यह सब देखकर कहा जा सकता है कि भोशपूरी म्यूजिक इंडस्ट्री की स्टार प्रेंका सिंग का कोई भी गाना आता हो वो रिलीज होते ही चर्चा का केंद्र बन जाता है। प्रेंका सिंग अपने नए गाने से अपने दर्शकों पर जादू चलाती रहती हैं। बाकी प्रेंका सिंग के इस गाने को लेकर आपका क्या राय है आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता है। फिलाल इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं किसी भोषपूरी के नए एंट्रेटेंडमेंट की खबरों के साथ तब तक मुझे इजाज़त दीजिए धन्यवाद।